हलो फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में आपको यह बताने जारों कि कैसे आप अपने वीवोवी 23 Android मॉयल फोन में आप पासवर्ड लॉक कैसे सेट कर सकते हैं ठीक है और यह पासवर्ड लॉक सेट करने के बाद आपके फोन की सेटिंग कैसे काम करेगी आज के इस वीडियो मे सकते हैं अगले पेज में आपको नीचे ऑप्शन मिलेगा स्क्रीन लॉक इसे सेलेक्ट करना है अब इसके अगले पेज में आपको सबसे नीचे ऑप्शन मिलेगा कॉंप्लेक्स पासवर्ड इसे सेलेक्ट करना है अब यहां पर आपको एक पासवर्ड लॉक सेट करने के ल चाहे alphabet के letters का use कर सकते हैं, आप चाहे तो इन दोनों को mix up करके भी एक password यहां पर set कर सकते हैं, तो यहां पर आप password यहां पर कोई सा भी enter कर लीजे, मैं यहां पर randomly 1 से लेके 4 तक की counting यहां पर डाल देता हूं, इसके बाद आपको next का button show होगा, इसे select करना है, अब यहां पर इसके बाद आपको यह confirm का button select करना है, अब इसके आगले page में आपको जो है, नीचे की side यह option मिलेगा, done का, done पर select करना है, तो आपका यहां पर यह screen lock के नीचे complex password लिखा हुआ आजाएगा, यानि कि आपका इस तरीकी से set हो जाएगा password lock, ठीक है, अब मैं आपको यह भी बता password एंटर करना है, जो आपने set किया था, इसके बाद नीचे right click का option select करना है, आपका phone unlock हो जाएगा, ठीक है, तो इस setting ऐसे काम करेगी, password lock set होने बाद आपके mobile phone में, अब मैं आपको इस setting को ढूंडने का एक shortcut तरीका बता देता हूँ, आपके phone में, इसके लिए आपको mobile phone का setting page फिर से open करना है, setting page में आपको सबसे उपर ये search icon का option select करना है, और यहाँ पर आपको search बार में screen lock आपको type करना है, तो आपको नीचे ये option show होगा, यहाँ पर आपको screen lock का yellow option select करना है, जिसके नीचे setting security लिखा होगा, इससे क्या होता है, आपका mobile phone आपको directly setting में लेकर आ जाता है, तो यह मैंने आपको एक shortcut तरीका भी बता दिया है, इस setting को ढूंडने का,